आज दिकी क्लास में हम सिखें लिए वर्दमाना का अख्षा, द, ध, और अड़, अब देखेंगे हम इंसे कॉपमर्णा का अख्षा, द, ध, और अड़, द, ध, से बनता है दम, द, से दम, द, से बनता है डलिया, जिसी टोकी जो होती है उसको डलिया बहते हैं, और द, से बनता है डाक्या, जो पोस्टमेंट होता है, हमारे चिट्खे लाता है, जो होता है द, से डाक्या, उसके बाद होता है द, से डंडा, द, से डंडा, इसके बा धसी बनता है धकन, कोई भी चीज़ जो पिफिन होती है उसको जो धकन होता है उसको हम बोलते है धकन धसी धकन, धसी धोल, धोल जो है आग से बचाते है उसको बोलते हैं डोल और धसी होता है धोलग भी होता है उसको भी हम बचाते हैं धोलग ध से ढोलब और ध से होता है धपली धपली जो गोल होती है जिसको हम ऐसे बचाते हैं तो होती है धपली धपली उसके बाद है अक्षर अड़ा अड़ा से कुछ शब्द नहीं होते हैं अब हम सीखेंगे इन अक्षरों को हम कैसे देखेंगे सबसे पहले हम देखेंगे द लिखा द के लिए एक खड़ लिखा, एक अर्थु बोला उसके बाद एक और अर्थु बोला ये बन्या द फिर से इपर देखेंगे एक खड़ लिखा, एक अर्थु बोला और एक जोटकर अर्थु बोला ये बन गया डग इसके बाद हम सीखेंगे लिखना धग धग से धग कर एक अर्ध बोला एक खड़ी लिखा उसे जोड़कर एक अर्ध बोला उपर बन गया धग फिर से दिखेंगे एक खड़ी लिखा एक अर्ध बोला उसके अंदर एक और छोटा अर्धुकूला ये बन गया धग, धग से धग करें अणा दिखने के लिए सक्सपेरे हम बनाटी यहाँ पर एक अर्धुकूला और एक खड़ियका यहाँ से मिला देंगी बन गया अड़ा फिर से देखेंगे एक अर्धुकूला और एक खड़िया इसे मिलातेंगे ये बरिया अण एक बाद फिर से देखेंगे डहसे, डंगू, डहसे, धककन और अण Thank you